तो गाइस स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो में, और इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं पांच सबसे बेकार money in the bank winners की, जिन्हें मेरे according money in the bank नहीं जीतना चाहिए था। अब मैं ये नहीं कह रहा कि वो सुपरस्टार्स बेकार हैं, बल्कि मैं इस वे में कह रहा हूं जिस तरह से डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने उनकी बुकिंग की उन्हें काफी ज्यादा बेकार दिखाया, इसीलिए अगर डब्ल्यू डब्ल्यू ई उन्हें money in the bank winner ना बनाती तो वो भी ठीक ही रहता। और इस वीडियो का टॉपिक एक बार फिर से आया अतुल सर टीपी की तरफ से, जिनका टॉपिक है five worst W W E superstar who won money in the bank briefcase money in the bank special edition video. तो जैसे कि अतुल सर भाई ने कहा ये वीडियो एक money in the bank special edition video होने वाली है, क्योंकि मनी इन the bank काफी ज्यादा पास है, तो आपको ये वीडियो देख लेनी चाहिए। बाकी ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं Wrestle Bug. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज इस लिस्ट की शुरुआत कर लेते हैं नंबर पांच से, और पांचवें नंबर पर नाम है हमारे sixteen time world champion mister hustle loyalty and respect John Cena का। अब गाइज मैं ये नहीं कह रहा कि जॉन सीना एक बेकार सुपरस्टार है, उन्हें मनी इन the bank नहीं जिताना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर देखने लायक चीज वो है कि जिस तरह से डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने इस चीज को बुक किया, उनका कैसे यहाँ पर हुआ वो काफी ज्यादा बकवास था। जॉन सीना ने साल दो हज़ार बारह में रॉ का मनी इन the bank जीता, जहां पर वो Big Show, Chris Jericho, Kane और the Miz को हराकर Raw money in the bank winner बने। लेकिन हमें पता ही है जॉन सीना हमेशा से डब्ल्यू डब्ल्यू ई के एक टॉप बेबी फेस रहे हैं, तो ऐसे में उन्होंने यहाँ पर अपना कैश इन किसी चालाकी से नहीं किया, बल्कि वो रॉ के हजारवें एपिसोड में सीधा सी एम पंक के सामने गए और उन्होंने उन्हें चैलेंज किया। मैच काफी अच्छा खासा था, लेकिन मैच के बीच में यहाँ पर बिग शो की इंटरफेरेंस हो जाती है और वो जॉन सीना पर अटैक कर देते हैं, और इसी तरह से ये मैच डिस्क्वालिफिकेशन से एंड हो जाता है। जॉन सीना यहाँ पर डिस्क्वालिफिकेशन से जीत तो जाते हैं, लेकिन उनके हाथ ना ही चैंपियनशिप लगी और ना ही उनके पास अब money in the bank briefcase बचा था। और यही चीज मुझे जॉन सीना के केस में बिल्कुल ही पसंद नहीं आई। एक टॉप स्टार जिसे आप इस तरह से बुक कर रहे हो, या तो आप उसे पहले मनी इन the bank जितवाते नहीं, या फिर अगर जितवा ही दिया था तो अच्छे से कैश इन भी करवा देते। और जब इसी तरह से उनका कैश इन वेस्ट करवाना था तो मेरे हिसाब से ये मौका किसी और को दे देना चाहिए था। तो गाइज हमारी लिस्ट में अगला नाम डेमियन सैंडो का है, जिन्होंने दो हज़ार तेरह में Dean Ambrose, Fandango, Cesaro, Jack Swagger, Wade Barrett, Cody Rhodes को हराकर वो money in the bank winner बने। वो मैच काफी ज्यादा कमाल का था, वहां पर कोडी रोड्स की काफी ज्यादा कमाल की परफॉर्मेंस थी और ऐसा लग रहा था कि वही वहां पर money in the bank winner बनेंगे, लेकिन डेमियन सैंडो जो उनके टैग टीम पार्टनर थे उन्होंने उन्हें वहां पर बिट्रे कर दिया था। डेमियन सैंडो जब money in the bank winner बने, उन्हें देखकर लग रहा था शायद कि वो टॉप स्टार बन सकते हैं, क्योंकि भले उनकी माइक स्किल उतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन उनकी इन रिंग स्किल लगभग ठीक ठाक ही थी। और इस चीज का किसी को भी अंदाजा नहीं था कि वो कब और कैसे अपना money in the bank cash in करेंगे। लेकिन जब John Cena Hell in a Cell दो हज़ार तेरह में एल्बर्टो डेल रियो को हराकर आए थे और उस समय पर उन्हें एक शोल्डर इंजरी भी थी, उसी टाइम डेमियन सैंडो ने रॉ पर उन पर अपना कैश इन कर दिया था। और ऐसा शायद उन्होंने जॉन सीना का इंजर्ड आर्म देखकर ही किया था, लेकिन चौंका देने वाली बात यहाँ पर यह थी कि जॉन सीना ने एक हाथ से लड़ते हुए भी यहाँ पर डेमियन सैंडो को हरा दिया था। जॉन सीना ने डेमियन सैंडो को एक हाथ से एटीट्यूड एडजस्टमेंट लगाया वन टू थ्री और जॉन सीना ने अपनी वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप को रिटेन कर लिया था। और ऐसे डेमियन सैंडो को मनी इन the bank जितवाना, उसके बाद जॉन सीना जो कि केवल एक हाथ से रसल कर रहे थे उनसे हरवा देना, ये कहीं ना कहीं डब्ल्यू डब्ल्यू ई का एक बहुत ही ज्यादा बेकार डिसीजन था और इसीलिए मैंने डेमियन सैंडो का नाम इस लिस्ट में डाला है। तो गाइज हमारी इस लिस्ट के तीसरे नंबर पर कोई और नहीं बल्कि बैरन कॉर्बिन है। और जब वो शुरू शुरू में एन एक्स टी से मेन रोस्टर पर आए थे उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था कि कहीं ना कहीं उनके अंदर वो चीज है जो कि आगे जाकर उन्हें एक बड़ा सुपरस्टार बनाएगी, लेकिन धीरे धीरे डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने उनकी क्या हालत कर दी है वो आप आजकल देख ही सकते हैं। तो गाइस साल दो हज़ार सत्रह में बैरन कॉर्बिन ने मनी इन the bank जीता और उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई उनके लिए कुछ अच्छा प्लान करेगी। तो मनी इन the bank जीतने के बाद बैरन कॉर्बिन की स्टोरी लाइन शिंसुके नाकामुरा से चली, जहां पर वो स्मैकडाउन के एक पेपर व्यू में शिंसुके नाकामुरा से डिस्क्वालिफिकेशन से हार गए थे। इसके कुछ हफ्तों बाद स्मैकडाउन के एपिसोड में शिंसुके नाकामुरा ने बैरन कॉर्बिन को क्लीन हरा दिया था। बैरन कॉर्बिन की next story line John Cena से चलने वाली थी और ऐसा लग रहा था कि वो अब कंपनी के एक टॉप हील सुपरस्टार बनेंगे। तो समर स्लैम से पहले स्मैकडाउन के एपिसोड में जॉन सीना डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियन यानी जिंदर महल को फेस कर रहे थे। कॉर्बिन ने इस मैच में इंटरफेयर किया और ये मैच डिस्क्वालिफिकेशन से एंड हो जाता है। यहाँ पर बैरन कॉर्बिन दोनों सुपरस्टार पर अटैक कर देते हैं और इसी के साथ वो अपना मनी इन the bank भी कैश इन कर देते हैं और कह सकते हैं ये उनकी बहुत ही बड़ी गलती थी। और क्योंकि जॉन सीना बैरन कॉर्बिन के समर स्लैम अपोनेंट थे, वो यहाँ पर बैरन कॉर्बिन को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, जिसकी वजह से जिंदर महल ने एक रोल अप पिन किया और इसी के साथ बैरन कॉर्बिन भी अपना मनी इन the bank खो चुके थे। और मनी इन the bank हारते ही मानो बैरन कॉर्बिन का करियर नीचे जाने लगा और अगर उनका वो कैश इन सक्सेसफुल होता तो आज क्या पता बैरन कॉर्बिन कहीं और होते। पर जिस तरह से डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने उनकी इस money in the bank reign को बर्बाद किया, पर्सनली मुझे ये चीज बिल्कुल ही पसंद नहीं आई, क्योंकि वो मेन रोस्टर पर एक काफी अच्छे सुपरस्टार नजर आ रहे थे और ऐसा लग रहा था कि कहीं ना कहीं वो एक बड़े हील बनेंगे। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है उसी हार के वजह से बैरन कॉर्बिन का करियर पूरी तरह से बर्बाद हो गया और आज के टाइम में हम उनकी हालत देखे रहे हैं। तो गाइज इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर नाम है ओटिस का। और ओटिस जब से डब्ल्यू डब्ल्यू ई में आए हैं उन्हें काफी ज्यादा पसंद किया जाता है। वो पहले से ही एक काफी ज्यादा एंटरटेनिंग सुपरस्टार है और इसी के चलते साल दो हज़ार बीस में डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने उन्हें एक मौका दिया। तो गाइस साल दो हज़ार बीस का मनी इन the bank हमें थोड़ा सा यूनिक देखने को मिला और ये money in the bank W W E के हेडक्वार्टर्स में हुआ था। तो गाइस इस मैच के दौरान हमने देखा कि एजे स्टाइल्स के हाथ से मनी इन the bank फिसल जाता है और वो ओटिस के हाथ में आ जाता है, जिसकी वजह से ओटिस हमारे new money in the bank winner बन जाते हैं। इस ब्रीफ केस तो ओटिस जीत गए थे, लेकिन उन्हें देखकर ऐसा नहीं लग रहा था कि वो एक वर्ल्ड चैंपियन बनेंगे और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। हेल इन ए सेल में उनका the Miz के साथ एक मैच हुआ जहां पर money in the bank briefcase on the line था। यहाँ पर उनके जो टैग टीम पार्टनर यानी जो टकर थे वो उन पर टर्न कर जाते हैं और इसी की वजह से ओटिस अपना money in the bank briefcase हार जाते हैं। और गाइस उनका मनी इन the bank जीतना इसलिए भी बेकार था क्योंकि वो उस समय पर एक नए नए सुपरस्टार थे और ऐसे उन्हें एकदम से मनी इन the bank दे देना, इसके बाद उन्हें इस तरह से हरवा देना, वो बहुत ही ज्यादा बेकार सीन था। और जब तुम्हें the Miz को मनी इन the bank देना ही था तो पहले दे देते और मेरे हिसाब से अगर ये ब्रीफ केस किसी और सुपरस्टार को दिया जाता तो क्या पता इसका और भी अच्छा यूज हो सकता था और इसी रीजन से ओटिस भी इस लिस्ट में शामिल है। तो गाइज अब बढ़ लेते हैं हमारे लिस्ट के पहले नंबर पर और यहाँ पर नाम आता है मॉन्स्टर ऑफ ऑल मॉन्स्टर यानी ब्रॉन स्ट्रोमन का। और गाइज ब्रॉन स्ट्रोमन को जिस तरह से बुक किया जा रहा था वो सच में एक मॉन्स्टर नजर आते थे। साल दो हज़ार अठारह में Braun Strowman money in the bank जीते। लेकिन बेकार चीज वहां पर यह हो गई थी कि ब्रॉन स्ट्रोमन एक बेबी फेस सुपरस्टार बन चुके थे और मुझे लगता है एक बेबी फेस सुपरस्टार को money in the bank handle करना थोड़ा मुश्किल रहता है, जबकि हील सुपरस्टार के लिए एक बहुत ही बेहतर चीज हो जाती है। और ब्रॉन स्ट्रोमन के साथ भी हमने बिल्कुल ऐसा ही देखा। समर स्लैम में केविन ओवेंस को हराने के बाद वो रोमन रेंस और ब्रॉक लेसनर के मैच में एंटर करते हैं। वो यहाँ पर रिंग साइड पर खड़े होते हैं ताकि ब्रॉक और रोमन के मैच के बाद वो अपना कैश इन कर सके, लेकिन मैच के दौरान ही ब्रॉक लेसनर उन पर अटैक कर देते हैं और वो उनका ब्रीफकेस उठाकर स्टेज की तरफ फेंक देते हैं ताकि वो money in the bank cash in को अवॉइड कर सके। और बिल्कुल ऐसा ही होता है। इस चीज का फायदा रोमन रेंस को मिलता है। वो ब्रॉक को एक स्पेयर लगाते हैं और बन जाते हैं हमारे new W W E universal champion. लेकिन इसके बाद रॉ के एपिसोड में रोमन रेंस और फिन बेलर का मैच होता है फॉर the universal championship, जिसमें रोमन रेंस अपनी चैंपियनशिप को रिटेन कर लेते हैं। लेकिन इसके बाद यहाँ पर एंट्री होती है ब्रॉन स्ट्रोमन की और वो यहाँ पर अपना मनी इन the bank भी कैश इन कर देते हैं। लेकिन तभी यहाँ पर एंट्री होती है सेथ रॉलिंस और डीन एम्ब्रोस की और यहाँ पर the shield एक बार फिर से रियूनाइट हो जाती है और इसी वजह से ब्रॉन स्ट्रोमन अपना money in the bank briefcase भी खो देते हैं। तो गाइस कहीं ना कहीं ब्रॉन स्ट्रोमन जिस तरह के सुपरस्टार है, मुझे लगता है कहीं ना कहीं उन्हें यहाँ पर इस तरह से नहीं हरवाना चाहिए था। या तो आप उन्हें money in the bank briefcase देते नहीं, अगर दे ही दिया था तो जिस तरह के वो एक मॉन्स्टर सुपरस्टार थे उन्हें बिल्कुल मॉन्स्टर्स बुकिंग मिलनी चाहिए थी, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने ऐसा नहीं किया। इसके बाद हम देखते हैं कि ब्रॉन स्ट्रोमन यहाँ पर ड्रू मैकेंटायर और डॉल्फ जिगलर के साथ एक टैग टीम बना देते हैं और इसी तरह से इसके बाद इनकी the shield के साथ स्टोरी लाइन चलने लगती है। तो कहीं ना कहीं मेरे हिसाब से डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने इस अपॉर्चुनिटी को पूरी तरह से वेस्ट कर दिया था और अगर कैसे भी करके ब्रॉन स्ट्रोमन को उस समय पर चैंपियन बना दिया जाता तो उनके लिए वो काफी ज्यादा फायदेमंद साबित होता। तो गाइज ये थे मेरे अकॉर्डिंग वो पांच W W E money in the bank winner जो कि काफी ज्यादा बेकार साबित हुए। बाकी आज की वीडियो बस यहीं तक थी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके जरूर बताना आपके हिसाब से आज तक का सबसे best money in the bank cash in कौन सा था। मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।